ऑला फैंस वेलकम टू नियोयोय किशन एजुकर्षण चनाज आज आज आपका करेंड फेर का प्रैक्टिस सेट्गार टेंड बनने जा रहे हैं ये आपका करेंड को प्रैक्टिस सेर्ट है इससे पहले हम आपको वन से लेकर 9 तक 37 करवा चुके हैं आप यदि वीडियो नहीं देखे हैं तो जरूर जाकर वीडियो देख लिएगा चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो आपका फर्स्ट कोशन अपका है कि भारत ने सलाना 12 चीतों को भारत लाने के लिए किस देश के साथ समझोता ग्यापन पर ह अस्तक्षर किये हैं तो ये कि आपका 10 चीत अफिरिया के साथ आपका ऑपशन ए हो जाएंगे नेश्ट आपका है कोश्चन है कि किस बजट को अमरित काल का पहला बजट कहा गया है तो ये कहा गिए आपका 23 24 बजट को आपका ऑपशन दी हो जाएंगे नेक्ट अपका है कोश्चन नमर थर है कोश्चन अपका है कि 74 गंतंत्र दिवस प्रेड में सामिल कियेगे जहांकी को पर्थम पुरुषकार से सम्मानित किया है तो यह किया है आपको उत्राखन राज की जहांकी को आपका option C हो जाएंगे यह कोश्चन आपको पत्ना हाई कोट के जो इक्जाम हुए थे इसमें यह पुछा गया था कि 74 गंतं दिवस के प्रेड में सामिल होने मले किस राज की जहांकी को पर्थम पुरुषकार दिया तो उत्राखन राज को आपका option C हो जाएंगे कोश्चन है कि IMF की World Economic Outlook Report के अनुशार वर्ष 32 में भारत की विकासदर का अनुमान क्या है यानि IMF के अनुशार 32 में भारत के विकासदर का अनुमान क्या है यह आपका है 6.1% आपका option D हो जाएंगे कोश्चन है कि बजट 23-24 में सरकार ने कुल कितने खर्च का अनुमान परस्तूत किया है यानि कितने रुपिया का वो बजट परस्तूत किया है यह कि आपका 45.03 लाख करोर यानि आपका option A हो जाएंगे कोश्चन है कि पियम मुदी ने किस राज में जल जन अभियान का उदगाटन किया यह कि आपका राज्थान राज में आपका option C हो जाएंगे कोश्चन आपका है कि वुमेंस अरना 90 T20 वर्ल कप 32 का किताब किस ने जीता है यह जीता आपका भारत ने आपका option C हो जाएंगे कोश्चन है कि दादा साहिफ हाल के अंतरास्टे फिल्म समारो 32 में किस फिल्म को वेस्ट फिल्म का पुर्शकार दिया गया है यह जीता आपका दा कस्मीर फैल्स को आपका option C हो जाएंगे कोश्चन है कि इंडिया मिंस होकी टीम के नया कोच की से निक्त किया गया है यह क्या क्रेग फुल्टन को आपका option C हो जाएंगे कोश्चन है कि रास्टे बिग्यान दिवस 32 का थीम क्या है यह आपका है गलोबल साइंस फोर गलोबल वेल विंग क्या है आपका option B हो जाएंगे आपके लिए question है कि बताना आपको कि रास्टे बिग्यान दिवस किस तीथी को मनाते हैं आपको बताना है कि इस किस डे को आपको रास्टे बिग्यान दिवस हम मनाते हैं इसका comment box में comment करकर जरूद इसका जबाब दीजेगा नेश्ट अब का है question number 11 Question number 11 कि Oscar Award 32 में West Actress का वाड किस अभीनेतरी ने जीता है यानि किस अभीनेतरी ने जीता है यह जीती आपका option A हो जाएंगे Missile Yo यानि Oscar वे West Actress का वाड किस ने जीती है तो Missile Yo आपका option A हो जाएंगे Next अब का है question number 12 है Question है कि नेपाल के तीसरे उपराश्वती ग्रूप में किस ने सबपत ली है ति यह आपका राम सहाई परसाद यादव आपका option C हो जाएंगे Next अब का question है Question अब का है किस देश ने हाली में रास्टे सिनेमा ररनिती सुरू किया है यह कि आपका यू यहीन है यहीनि सुख्त अरब अमिराथ UAE UAE ने यह शुरू किया है रास्टे सिनेमा ररनिती Next अब का है Question अबर चोद आपका है कि महिला Premier League यानि WPL WPL 32 का किताब किस टीम ने जीता है यह जीता है Mumbai Indians ने आपका option C हो जाएंगे जबकि आपका IPL काउन जीता है तो CSK ने जीता है यहनि चन्ने सुपर कीने इसे भी याद रखेगा Next अब का है Question अबर पंदरा Question है कि हाली में कौन सादेश Bricks New Development Bank का नया सदस्य बना है Bricks New Development Bank का नया सदस्य बना है यह बना आपका Mr. बना है आपका Option A हो जाएंगे Next अब का Question अबर पंदरा है Shula Question है कि flagship program PMCD किस मंत्रा ले की पहल है यह आपका है सिक्छा मंत्रा ले का है आपका Option C हो जाएंगे Next अब का Question अबर पंदरा है Question है कि पंचान में Academy पुसकारों में किस भारतिय फिल्म ने Successed with शित्र लगू फिल्म स्रीनी में Oscar 23 से जीता है यह जीता आपका The Elephant V.S.P.R.S क्या आपका The Elephant V.S.P.R.S Next अब का है Question अबर पंदरा है कि 8 March 32 को किस अभियान यह किस अभियान थिम के साथ अंतराष्टिय महिला दिवस मनाया गया अंतराष्टिय महिला दिवस मनाया गया इसका थिम था Imbraas Equality आपका Option नमबर B हो जाएंगे Next अब का Question नमबर 19 अब का Question है कि रेल लिवे ने कब तक सुद्ध सुनिक कारवन उस्तरजन बनने का लक्ष रखा है ये रखा आपका 2030 तक आपका Option C हो जाएंगे कब तक रखा है 2030 तक Next अब का है Question नमबर 20 है Question है कि हाली में किंद सरकार ने किंद्रिय कर्मचारी का महांगाई भात्ता 4% से बढ़ा कर कितना परसेंट कर दिया है आपका Option C हो जाएंगे Next अब का है Question नमबर 21 है कि एसिया के सबसे बड़े टुलिप गार्डेन यानि जम्मो कश्मिर जो बन रहा है क्या नाम क्या है तो यादिक रखना है कि एसिया के सबसे बड़ा टुलिप गार्डेन कहां बन रहा है आपका बन रहा है जम्मो कश्मिर में यानि इसका नाम क्या है तो यादिक इंद्रा गांधी मेमोडियल कहना है इंद्रा गांधी मेमोडियल आपका Option C हो जाएंगे Next अब का है Question नमबर 22 Question है कि एक रिपोर्ट के मताविक भार्थ कब तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा शौड निर्माता बन जाएगा तो ये बनेगा आपका 2026 तक कब तक है 2026 तक है Next अब का है Question नमबर 23 Question है कि हाली में किस राज सरकार ने स्कुल चलो अभियान 32 शुरू किया है तो ये कि आपका उत्तर प्रदेश आपका ओप्शन ए हो जाएंगे स्कुल चलो यानि उत्तर प्रदेश Next अब का Question नमब का 24 है Question है कि Global Watchdog द्वारा जारी Freedom in the World Index 23 के अनुसार दुनिया का सबसे कम आजाद देश का दरजा किसे मिला है यानि दुनिया के सबसे कम आजाद देश कौन है तो ये आपका है तिबबत आपका Option B हो जाएंगे Next अब का Question No.25 है Question है कि कौन सा देश भात का सबसे बड़ा व्यपार भागिदारी बन गया है तो ये बना आपका USA यानि अमेरिका आपका Option B हो जाएंगे Important Question है इससे आप जरूर याद रखेगा Next अब का Question No.26 है Question है कि हाली में जारी एक रिपोर्ट का नुसार फसल बीमा फसल बीमा योजना के किर्यानवन में कौन सा राज सिर्स पर रहा है ये रहा आपका याद रखेगा कौन सा राज़ना है करना तक आपका Option D हो जाएंगे Next अब का है Question No.27 है Question है कि पहली वार Underwater Metro Train का ट्रेल किस सहर में किया गया तो ये किया गया का कौलकात्ता में आपका Option B हो जाएंगे Next अब का है Question No.28 है Question है कि विजडन Cricketers of the Year चूने जानने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर कौन है Question का है Vision Cricketers of the Year चूने जानने वाली भारत की महिला क्रिकेटर कौन है तो ये आपका है हर मन प्रित कौर आपका Option C हो जाएंगे Next अब का है Question No.29 है Question अब का है कि हाली में किस राज की सरकार ने आउनलेन ग्रैबलिंग पर परतिवन्द लगाने वाले विधायक पास किया है तो ये कि आपका याद रखेगा यानि तमिलादू ने आपका Option B हो जाएंगे Next अब का है Question No.30 है और ये आज का Last Question है Question अब का है कि बच्चों के लिए Digital Health Card बच्चों के लिए Digital Health Card बनाने वाला पहला राज बना है तो ये बना आपका उत्तर परदिश यानि आपका Option D हो जाएंगे तो ये था आपका 30 प्रसन का Practice State तो हम आप लोग के लिए डिली आपका 30 प्रसन के Practice State लेकर आते है Current Affair का जो आपको Most Important Question रहते है उसी को हम Select के लेकर आते हैं और ध्यान देजिए आपका जैसे देखे आपका SPD जो वूख है हम SPD से ही आपको Current Affair जो अच्छे अच्छे Current Affair है उसको हम उठाते हैं एक Lens से नहीं करवाते हैं क्योंकि सभी कोशन आपका Important नहीं है और उसमें आपका बहुत सारे कोशन दाता है 1100, 1200 तो इतना कोशन परना असान नहीं है और याद भी रखना असान नहीं है इसलिए हम करते हैं आप लोग कि इसमें साथ जो आपका Important Question है इसी को हम सेलेक्ट करते हैं और उसी तरह से हम आपको Practition करवाते हैं यानि अभी तक आपको हम 10 Practition करवा दिये हैं इस लगा करके आप 10 Practition यानि परतेक प्रेटी सेट में 30 कोशन होगा आप को कि जिए को तीन सो कोशन होगा इसमें आपको जो 12 से कोशन हैं उसमें से 3 से करवाए हैं उसमें सभी Important Question को हम करवाए हैं तो आपके लिए फैदे मंद यह है कि जो Important Question है वो आपको सामने में एक साथ मिल रहे हैं तो उसको बनाने सा आपको फैदा होगा तो परतेक दिन आप परतेक्स शेटम देंगे आपको करेंड़ रफेगा आप उसे बनाइए आपको सभी Question इंपोर्टेंट रहता है आपको आने वाले सभी एक्जामों में helpful होंगे जिसे अभी आपका BPSC सिक्षक भरतिक है उसके बाद आपका BPSC है 69 BPSC एक एक्जाम है जिसे बिहार दोगा के एक्जाम है बिहार पुलिस के एक्जाम है तो सभी एक्जाम में आपका काम आएंगे तो आज के लिए तना ही थैंक्यू धन्यवाद जदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को जरू सब्सक्राइब कर ला